मुख्यमंत्री अरविंद केजरीवाल को शुक्रवार को सुप्रीम कोर्ट से जमानत मिल गई। कोर्ट ने उन्हें कुछ जरूरी शर्तों के साथ जमानत दी है। जमानत मिलने के बाद कल केजरीवाल तिहाड़ जेल से बाहर आ गए, जिसके बाद सीएम केजरीवाल आज पत्नी सुनीता केजरीवाल संग कनॉट प्लेस स्थित प्रसिद्ध हनुमान दोपहर पहुंचे, वहां दर्शन कर आशीर्वाद लिया। इस मौके पर पूर्व डिप्टी सीएम मनीष सिसोदिया और आप सांसद संजय सिंह भी सीएम के साथ थे। साउथ की सुपरस्टार अभिनेत्री नयनतारा ने शुक्रवार को सोशल मीडिया पर जानकारी शेयर करते हुए बताया कि उनका एक्स अकाउंट हैक हो गया है। जवान अभिनेत्री ने अपने प्रशंसकों के साथ स्थिति के बारे में बताया। अभिनेत्री ने पोस्ट करते हुए अनुरोध किया कि उनके प्रशंसक उनके अकाउंट से होने वाली किसी भी असामान्य गतिविधि या पोस्ट को अनदेखा कर दे। मध्य प्रदेश में दो आर्मी अफसरों पर हमले और उनकी महिला दोस्त के साथ गैंगरेप मामले में नई जानकारी सामने आई है। खबर है कि पुलिस ने घटना में शामिल सभी छह आरोपियों को अरेस्ट कर लिया है। उन सभी के आपराधिक रिकॉर्ड की जांच की जा रही है। पुलिस को शक है कि उन्होंने पहले भी इस तरह की कई घटनाओं को अंजाम दिया है। सेना के एक अधिकारी ने पीटीआई को बताया कि दोनों अफसरों के खिलाफ विभागीय जांच का आदेश दिया गया है, जिसका नेतृत्व एक वरिष्ठ अधिकारी कर रहे हैं। छत्तीसगढ़ के महासमुंद में बागबाहरा रेलवे स्टेशन के पास वंदे भारत एक्सप्रेस ट्रेन पर ट्रायल रन के दौरान पथराव किए जाने का मामला सामने आया है। पथराव के चलते ट्रेन के तीन कोच के कांच टूट गए। रेलवे पुलिस की इस घटना के संबंध में रेलवे एक्ट की धारा एक सौ तिरपन के तहत मुकदमा दर्ज कर पांच आरोपियों को गिरफ्तार किया गया है। पकड़े गए आरोपियों में से एक आरोपी पार्षद का भाई है। नरकटिया के बसंतपुर गांव के पास करताहा नदी में छलांग लगाकर रील्स बनाने गए चार छात्राओं में तीन नदी में डूब गए, जिसमें से दो किशोरों की मौत हो गई है। ग्रामीण गोताखोरों के करीब साढ़े चार घंटे के प्रयास के बाद डूबे दोनों किशोरों का शव करीब ग्यारह बजे रात को नदी से निकाला गया। मृत किशोरों की पहचान शरदवाली तिवारी टोला के निवासी सचिन कुमार पंद्रह वर्ष पिता मोहन यादव और प्रिंस कुमार सोलह पिता जयप्रकाश सिंह के रूप में की गई है।